So hello everyone, welcome to Exam Mail YouTube channel. आज के वीडियो में हम फिर डिस्कस करने वाले हैं कुछ यूनिक TRANSLATION और ये TRANSLATION सीरीज का सेवन्थ वीडियो है। Six videos have been uploaded. You can visit our YouTube channel Exam Mail, and uh, if you are new on this channel, so please subscribe the channel and press the bell icon to get regular update from this. Okay, so in this video we are going to deal with some unique translation like पढ़ाई के मामले में रोहन अच्छा है, या फिर मैं एक सेंटेंस बोलूं कि शिक्षा के मामले में यह स्कूल बेहतरीन है, या फिर जब आपको बोलना है कि उसे बात बात पर हंसना नहीं चाहिए, या फिर आपको बोलना है कि बात बात पर उसे अपना घर नहीं छोड़ना चाहिए, या फिर आपको बोलना है कि पैसे के मामले में मेरा दोस्त कंजूस है। सभी के होते हैं, है ना, ये तो बहुत ही कॉमन बात है, सबके दोस्त पैसों के मामले में कंजूस होता है, ऐसा हर दोस्त को लगता है। ठीक, तो आज इसी तरह के TRANSLATION देखने वाले हैं। आई होप कि ये TRANSLATION आपके लिए बेनिफिशियल होंगे, बिल्कुल यूजफुल होंगे। आप इनको डेली लाइफ में इस्तेमाल कर सकते हैं, स्पोकन इंग्लिश को और ज़्यादा इनहेंस कर सकते हैं इस वीडियो के माध्यम से। एक बात और मैं कहना चाहता हूं कि इस वीडियो के लास्ट में मैं एक क्वेश्चन ऑफ द डे देता हूं, जिसका आंसर अगर आप देते हैं तो I will announce your name in my next video. अगर आप उसका आंसर देते हैं तो मैं जो है आपका नाम अनाउंस करूंगा अपने नेक्स्ट वीडियो में। तो कोशिश करिए कि जो भी क्वेश्चन ऑफ द डे है उसका आप आंसर दे पाए कमेंट बॉक्स में। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। चलिए बिना किसी डिले के वीडियो, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला जो टाइप है जिसे हम अभी डिस्कस कर रहे थे कि पढ़ाई के मामले में रोहन अच्छा विद्यार्थी है। सबसे पहले अगर बात की जाए, इसमें एक सेंटेंस है कि रोहन एक अच्छा विद्यार्थी है। ये तो बहुत ईजी है, इसको आप आसानी से ट्रांसलेट कर पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होने वाली। प्रॉब्लम कहाँ होगी जब आप इसको ट्रांसलेट करेंगे कि पढ़ाई के मामले में। जब कहा जाए पढ़ाई के मामले में, शिक्षा के मामले में, खेलने के मामले में, ठीक, या कहा जाए सहायता के मामले में, इस तरह के जब TRANSLATION आते हैं तो थोड़ा सा हम, अ, डिफिकल्टी फील करते हैं, थोड़ी सी प्रॉब्लम हमें होती है। बट आज के बाद वो प्रॉब्लम समाप्त हो जाने वाली है, नहीं होने वाली है। आइए देखिए कैसे इसको ट्रांसलेट करेंगे। सबसे पहले हमें ये समझना है कि ये जो वर्ड है किसी भी चीज के मामले में, है ना, इसके लिए हम वर्ड इस्तेमाल करते हैं in terms of, in terms of, और जिस चीज के मामले में है उसकी इंग्लिश यहाँ लिखते हैं। वो नाउन भी हो सकता है और वर्ब भी हो सकता है। आइए इसको जरा ट्रांसलेट करके देखते हैं। तो लिखा है पढ़ाई के मामले में रोहन अच्छे विद्यार्थी है। तो पहले बनाएंगे पढ़ाई के मामले में, इन टर्म्स ऑफ स्टडी, यानी पढ़ाई के मामले में, और इसको तो आप ट्रांसलेट कर ही सकते हैं, Rohan is a good student, बिल्कुल इजी है। फॉर्मूला भी देख लेते हैं। फॉर्मूले में कुछ नहीं है, बिल्कुल आप अगर एक बार इस चीज को प्रैक्टिस में ला लेते हैं तो बिल्कुल इजी हो जाता है। इन टर्म्स आप सबसे पहले लगाएंगे, उसके बाद किस मामले में वो है उसको लिखेंगे, उसकी इंग्लिश लिखेंगे, वो नाउन भी हो सकता है या फिर वर्ब भी हो सकता है। इसके बाद आप रूल जानते हैं, सब्जेक्ट वर्ब और कॉम्प्लीमेंट लिख देंगे, बिल्कुल इजी है। एक और एग्जांपल समझेंगे ताकि आपको अच्छे से समझ में आए।
जैसे यहाँ दिया है कि शिक्षा के मामले में यह स्कूल बेहतरीन है, बेहतरीन मतलब सबसे बेहतर है, बिल्कुल बेस्ट है। किस मामले में है? शिक्षा के मामले में। तो इसकी इंग्लिश कैसे बनाएंगे? सबसे पहले लिखेंगे इन टर्म्स ऑफ एजुकेशन, यानी शिक्षा के मामले में। This school is the best, यानी ये स्कूल है वो बिल्कुल बेस्ट है, सबसे बेहतरीन है, सबसे अच्छा है। एक और एग्जाम्पल समझ लेते हैं। कहा जाए पैसों के मामले में मेरा दोस्त कंजूस है। इस सेंटेंस को ट्रांसलेट करना भी इजी है और इस बात को समझना भी इजी है, क्योंकि ये यूनिवर्सल ट्रूथ है। तो पैसों के मामले में मेरा दोस्त कंजूस है, इसको बनाने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे? In terms of, in terms of, in terms of money, पैसों के मामले में माय फ्रेंड इज माइजर, यानी जो मेरा फ्रेंड है वो कंजूस है। आप कोशिश करेंगे किसी तरह के TRANSLATION आप या तो राइट करके या तो ओरल भी इसको प्रैक्टिस कर सकते हैं ताकि आपकी इंग्लिश इनहेंस हो सके। ठीक, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे इंग्लिश उतनी अच्छी होगी, क्योंकि कई लोगों को ये प्रॉब्लम होती है ना कि हमारा इंग्लिश बेहतरीन नहीं हो रही है, उसका रीजन इतना ही है कि आप प्रयास नहीं करना है, सीधी सी बात है, है ना। प्रयास करते रहेंगे तो बहुत सी ऐसी चीज़ें पड़ी हुई हैं, मतलब आज के डेट में बहुत से ऐसे, अ, संसाधन मौजूद हैं, बहुत सी ऐसी फैसिलिटी है जिसका इस्तेमाल करके आप अपने इंग्लिश को इन्हेंस कर सकते हो। और English is just a language, वो केवल एक लैंग्वेज है, बाकी इस चीज़ को बहुत ज़्यादा जो है हवा बनाने की ज़रूरत नहीं है। आइए टाइप टू देखते हैं। टाइप टू की अगर हम बात करें तो यहाँ एक सेंटेंस लिखा है ऑन एवरी सिंगल मैटर, या फ्रेज है ये ऑन एवरी सिंगल मैटर। इसका यूज कैसे करते हैं? जब आपको बोलना हो कि उसे बात बात पर हंसना नहीं चाहिए। अब इसी सेंटेंस को ऐसे भी कहा जा सकता है कि उसे हर बात पर हंसना नहीं चाहिए, ठीक। यानी एक ही सेंटेंस को आप दो तरीके से बोल सकते हैं हिंदी में, बट आप इस बात पर फोकस करें कि उसका जो मीनिंग है, जो उसका सेंस है, वो चेंज ना हो, वो बिल्कुल बना रहे। इस सेंटेंस को टेंस, अ, चेंज करने का सबसे सिंपल तरीका क्या है कि सबसे पहले सेंटेंस को देखिए तो इसमें एक वर्ड इस्तेमाल हुआ है चाहिए, और यह एक मॉडल वर्ब है। मॉडल वर्ब क्या होते हैं? जो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ इस्तेमाल होते हैं और अपनी एक मीनिंग रखते हैं। तो यहाँ जो चाहिए वर्ड है इसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं शुड। आई होप कि ये चीज़ें आप जानते होंगे, और अगर नहीं जानते हैं तो इस मैटर पर जल्दी मैं एक वीडियो बनाने वाला हूँ, तो चैनल से आप जुड़े रहिए तो बेनिफिट आपको जरूर मिलेगा। फिलहाल इस सेंटेंस को बनाने के लिए सबसे पहले सब्जेक्ट चाहिए, उसे दिया हुआ इंग्लिश लिख दिया ही। इसके बाद क्या लगाना है? शुड। नेगेटिव है तो लगाएंगे नॉट। कौन सा काम करना? हंसना, यानी उसे हंसना नहीं चाहिए। इतना सेंटेंस हो गया। और कह रहा है यहाँ पे बात बात पर, यानी हर एक बात पर, हर एक मैटर पे, on every single matter, on every single matter, यानी he should not laugh on every single matter. बिल्कुल इजी है बनाना। सबसे पहले क्या करेंगे आप? सब्जेक्ट लिखेंगे, उसके बाद वर्ब लिखेंगे। टेंस बदल भी सकता है, इसलिए मैंने यहाँ पे वर्ब लिखा है। अगर आप चाहें तो हेल्पिंग वर्ब या फिर मॉडल वर्ब, जिस चीज़ की भी जरूरत हो आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं।
उसके बाद ऑब्जेक्ट लगाइए अगर हो तो, और लास्ट में लिखिए ऑन एवरी सिंगल मैटर। बस इसी चीज को आपको ध्यान देना है, ऑन एवरी सिंगल मैटर यानी हर बात पर या बात बात पर। ओके, और एग्जाम्पल थोड़ा समझ लेते हैं ताकि आपके लिए इजी हो जाए। जैसे दिया है बात बात पर उसे अपना घर नहीं छोड़ना चाहिए, है ना। तो इस सेंटेंस को अगर हम देखें तो इसके पहले एक और सेंटेंस देख लेते हैं कि बात बात पर तुम्हें प्रधानाचार्य के ऑफिस में नहीं जाना चाहिए। तो दोनों सेंटेंस में एक वर्ड रिपीट हो रहा है, बात बात पर, या फिर इसी को कहते हैं हर एक बात पर। इसको अगर बनाए सबसे पहले ट्रांसलेट करें तो यहाँ दिया हुआ है ही यानी उसे, ये सब्जेक्ट है, उसे नहीं छोड़ना चाहिए, वही चीज है, इस्तेमाल करेंगे शुड का। ही शुड नॉट लीव, उसे नहीं छोड़ना चाहिए, हिज होम अपना घर, यानी उसे अपना घर नहीं छोड़ना चाहिए, ऑन एवरी सिंगल मैटर, हर एक छोटी छोटी बात पर। ओके, आई होप कि यह बात को समझ में आ रही होगी। दूसरा सेंटेंस कह रहा है बात बात पर तुम्हें प्रधानाचार्य के ऑफिस में नहीं जाना चाहिए। इसको भी ट्रांसलेट करना बिल्कुल ईजी है। किसे नहीं जाना चाहिए? तुम्हें। इंग्लिश क्या होगी? यू। उसके बाद लगाएंगे शुड नॉट गो, नहीं जाना चाहिए, to the principal office, principal के ऑफिस में, ऑन एवरी सिंगल मैटर यानी बात बात पर, यानी बात बात पर तुम्हें प्रधानाचार्य के ऑफिस में नहीं जाना चाहिए। अब इसी तरह के जितने भी ट्रांसलेशन हो सकते हैं आप ट्राई करिए कि उनको ट्रांसलेट करें। जैसे कहा जाए बात बात पर तुम्हें लड़ाई नहीं करनी चाहिए, या बात बात पर तुम्हें गुस्सा नहीं दिखाना चाहिए, या बात बात पर अपनी किताबों को फाड़ना नहीं चाहिए, या बात बात पर रूठ कर भाग नहीं जाना चाहिए। तो इस तरह के जितने भी ट्रांसलेशन हैं वो आप प्रैक्टिस कर सकते हैं इस फॉर्मूले को इस्तेमाल करके, इस रूल को इस्तेमाल करके। आई होप कि ये चीज़ आपको समझ में आई होगी। और जो मैं बात कर रहा था कि ये जो ट्रांसलेशन सीरीज है इसके लास्ट में हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन ऑफ द डे। तो आज का जो क्वेश्चन ऑफ द डे है वो कुछ इस तरह से है कि नौकरी के मामले में सरकार का रवैया ठीक नहीं है। नौकरी के मामले में सरकार का रवैया ठीक नहीं है। Try to translate this sentence into English and let me know in the comment box if your answer is correct. So I will announce your name in my next video. Okay, so try to do it. So thank you for being with, with us, and, uh, let's move uh, uh, to the next video and let's meet to the next video. So thank you so much, uh, for watching this video. Jai Hind, Vande Mataram.